आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हमने मॉडल को ऑप्टिमाइज़ कैसे करवाना है और हमने उसके लॉसेस के अंदर जो लॉस फंक्शन हमने लगाते हैं लॉसेस को कैलकुलेट करने के लिए वो क्या चीज़ होती है। यानी कि बेसिकली हमारे दो पार्ट्स होंगे। एक पार्ट के अंदर हम लॉसेस को कैलकुलेट करना या कौन से लॉसेस फंक्शन हम यूज़ करते हैं, किस काम के लिए यूज़ होते हैं, इनका एक जेनेरिक ओवरव्यू लेंगे। और जो पिछली वीडियोस में हमने टेंसरफ्लो बेस्ड कोड लिखे हैं अपने एमनिस्ट को डेटा सेट ट्रेन करवाने के लिए, उसी के अंदर हम अपना लॉस फंक्शन पहले बदल के देखेंगे। उसके बाद उसका इफेक्ट चेक करने के बाद हम ये देखेंगे कि जो हमने ऑप्टिमाइज़र्स यूज़ किए हुए हैं वो ऑप्टिमाइज़र्स किस तरह से चेंज होते हैं या किस तरह उनकी आउटपुट चेंज होती है। अगर हम ऑप्टिमाइज़र की टाइप बदल देते हैं या उसका सिर्फ लर्निंग रेट जो होता है हम उसको चेंज कर देते हैं। इस चीज़ को देखने स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ये हमारा कल ये हमने जो पहले डिस्कस किया था कि हमने न्यूरल नेटवर्क का फॉरवर्ड पास एक दफ़ा करवा के देखा था, उसके बाद हमने उस फॉरवर्ड पास के बाद हमने एक प्रॉपर मॉडल को ट्रेन करवाया था एमनिस्ट के डाटा सेट के ऊपर। एमनिस्ट डाटा सेट पर ट्रेन करवाने के बाद हमारे पास कुछ एक्यूरेसी आई थी, यहाँ पे हमारे पास उसके कंफ्यूजन मैट्रिक्स वगैरह यहाँ पे शो हो गया था। हमने एक आइट्रेशन के लिए चलाया था, फिर उस आइट्रेशन को बढ़ा के हम नाइन आइट्रेशन पे ले गए और फिर हम नाइन नाइन्टी आइट्रेशन पे ले गए थे और हमने सबकी डिफरेंट एक्यूरेसीज को चेक किया था। अब इस वीडियो के अंदर हम ये देखेंगे कि वो जो एक्यूरेसीज हमने यहाँ पे अचीव कर ली थी वो तो ठीक है, लेकिन आ, किसी भी मॉडल को ट्रेन कराने में ऑप्टिमाइजर्स बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रहे होते हैं कि आपने किस तरह का ऑप्टिमाइज़र यूज़ किया और उन ऑप्टिमाइज़र के डिपेंडेंसी होती है कि आपने लॉस फंक्शन कौन सा यूज़ किया, यानी कि इनपुट जो आपकी गई है और जो आपकी डिजायर्ड आउटपुट थी उन दोनों में डिफरेंस किस तरह आप कैलकुलेट कर रहे हैं। उसको कैलकुलेट करने के मल्टीपल वेज हैं। अब इस कोड के अंदर हम यही चेक करेंगे कि हमने सबसे पहले इसके अंदर लॉसेस फंक्शन को चेंज करके देखना है। पहले हम इसके अंदर यूज़ कर रहे थे जो हमने पिछली वीडियोस के अंदर देखा था, उसमें हम क्रॉस एंट्रोपी को यूज़ कर रहे थे, सॉफ्ट मैक्स क्रॉस एंट्रोपी इसको हम यूज़ कर रहे थे यहाँ पे। अगर हम इसको रिवर्स करें अपने कोड को तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि ये क्रॉस एंट्रोपी हमारा इन यूज़ था और इसको हम यहाँ पे भी क्रॉस एंट्रोपी लिख देते हैं। अब ये हमारा क्रॉस एंट्रोपी का फंक्शन हमारी कॉस्ट को कैलकुलेट कर रहा था कि इनपुट के ऊपर हमारी क्या वैल्यूज थी और डिजायर्ड आउटपुट उसके रिस्पेक्टिव क्या थी। अगर दोनों में डिफरेंस आया तो उन दोनों का आपस में हम डिफरेंस कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं वो कॉस्ट पे डिपेंडेंट है। पहले हम क्रॉस एंट्रोपी को यूज़ कर रहे थे, अब क्रॉस एंट्रोपी को कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास फार्मूला होता है। मैथमेटिकली उस फार्मूले के ऊपर हम डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे बात करते हुए क्रॉस एंट्रोपी हमारा जो सा होता है वो लॉस जो हमारा इंक्रीज हो रहा होता है वो बता रहा होता है कि प्रिडिक्टेड जो प्रोबेबिलिटी है वो डाइवर्ज कितनी ज़्यादा कर रही है एक्चुअल लेबल्स के ऊपर से। यानी कि हम इसको इस तरह डिफाइन करें, cross entropy loss increases as the predicted probability diverges from the actual label. ये इसकी डेफिनेशन हम करते हैं कि क्रॉस एंट्रोपी हमें ये चीज़ बता रही होती है। और इसकी अगर मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन वगैरह हम देखना चाहें तो वो उसके अंदर फिर हमारे पास डिफरेंट वेज हैं। हम यहाँ पे देखकर देखें इसको, तो हमारे पास यहाँ से हम क्रॉस एंट्रोपी जो सी है उसका फार्मूला को हम यहाँ से चेक कर सकते हैं कि ये हमारे पास क्रॉस एंट्रोपी गिवन होती है। इस फार्मूले में हम वैल्यूज़ पास करवाते हैं, अपने इनपुट्स को देते हैं और उसके बाद डिजायर्ड आउटपुट को पास करवाते हैं और हमें वो बता देता है कि हमारा डिफरेंस कितना आ रहा है गिवन इनपुट्स के कॉरस्पॉन्डिंग जो एक्चुअल लेबल था और जो हमारा प्रेडिक्टेड लेबल आया उसमें कितना डिफरेंस आ रहा था। खैर ये मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन हम इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे। जैसे कि आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे भी हम क्रॉस एंट्रोपी का एक फार्मूला यूज़ कर रहे हैं और ये हम रेट ऑफ चेंज कैलकुलेट कर रहे हैं, हम समीशन काउंट कर रहे हैं अपने डिज़ायर्ड आउटपुट के साथ उसको। लेकिन हम इसकी मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन में जाएंगे, हम स्ट्रेट फॉरवर्ड कोड पे आएंगे और कोड में आके हम देखते हैं कि टेंसरफ्लो हमें बिल्ट इन ऑप्शन देता है कि हम अपने जो लॉसेज हैं क्रॉस एंट्रोपी को वो कैलकुलेट कर सकते हैं। अब उसमें डिफरेंट टाइप्स हैं, soft max cross entropy with logits हमने कैलकुलेट किया है। इसी तरह हम सिर्फ sparse soft max cross entropy भी निकाल सकते हैं। ये डिफरेंट वेज होते हैं इसको चेक करने के लिए। इधर हमने क्रॉस एंट्रोपी का यूज़ किया, इसको यूज़ करने के बाद अगले स्टेप के अंदर हमने यहाँ पे टी एफ रिड्यूस मीन किया कि जो क्रॉस एंट्रोपी हमारे पास कैलकुलेट हो गई है उसके मीन को हम रिड्यूस करेंगे। वो टेंसरफ्लो में फिर बिल्ट इन देता है अपने अंदर, टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी के अंदर फैसिलिटी अवेलेबल है कि T F dot reduce mean करेंगे तो वो हमें इसका मीन कैलकुलेट करके कॉस्ट के अंदर स्टोर करवा देगा। और उसके बाद ये कॉस्ट जो हमारे पास कैलकुलेट होगी ये एक्चुअली डिपेंडेंट होगी हमारे ऑप्टिमाइजर्स के साथ कि ऑप्टिमाइज़र ने जो मॉडल को ऑप्टिमाइज़ करना है वो सारी की सारी कॉस्ट पे डिपेंडेंट है कि किस तरह की कॉस्ट आई है, इनपुट क्या थी, डिजायर्ड आउटपुट क्या थी और डिफरेंस क्या आया है प्रेडिक्टेड आउटपुट के साथ। वो कॉस्ट हमें बता देगी कि कितना ज़्यादा फ़र्क है और उसकी बेस पे ऑप्टिमाइज़र फिर मॉडल को ट्रेनिंग जो है उसमें वेट्स को अपडेशन डिफरेंट वे से करेगा।
हमने जो पहले पिछली वीडियो में कवर किया उसके अंदर हमने यूज़ किया था कि हम ग्रेडियंट डिसेंट ऑप्टिमाइज़र को यूज़ कर रहे थे। अब ग्रेडियंट डिसेंट ऑप्टिमाइज़र जो है ये हमारी एक ग्राफ को प्लॉट करवाता है और उसके अंदर वो देखता है कि मिनिमम वैल्यू कहाँ पे आई है हमारी ग्रेडियंट डिसेंट की, और उस पॉइंट को एक्चुअल में वो कंसिडर करता है कि यहाँ पे हमारे पास बेस्ट वेट्स लर्न हो रहे हैं। अगर हम इसका ग्राफ को देखें, यहाँ पे हम इसका ग्रेडियंट डिसेंट का अगर ग्राफ ओपन करते हैं तो ये चीज़ जब हम देखते हैं कि ग्रेडियंट डिसेंट हमें ये बताता है कि ये मिनिमम लेवल आ रहा है हमारा ग्रेडियंट डिसेंट जब कैलकुलेट कर लेते हैं उसमें, और ये एक्चुअल पॉइंट होता है जिस पे बेस्ट हमारे पास वेट्स लर्न हो रहे होते हैं। ये आप देख सकते हैं कि उन्होंने ग्राफ प्लॉट भी वेट्स के कॉरस्पॉन्डिंग करवाया हुआ है कि इधर जे डब्ल्यू है रेट ऑफ चेंज और यहाँ पे हमारे वेट्स आ रहे हैं। अब अगर हमारे वेट्स जो से हैं वो आ, हमारी डब्ल्यू की वैल्यू कम है वेट्स की वैल्यू, और हमारा ग्राफ यहाँ से नीचे को आना शुरू कर रहा है, तो आप देख सकते हैं नेगेटिव ग्रेडियंट है और यहाँ पे जाके ये पॉजिटिव हो रहा है। अब ये दोनों सूरतों में जो हमारे पास वेट्स आएंगे वो उतने यूजफुल नहीं होंगे जितने कि हमारे पास इस पॉइंट पे आएंगे, क्योंकि ये हमारा लीस्ट पॉइंट है जिस पे मैक्सिमम वेट्स हम लर्न करवा सकते हैं अपने मॉडल को। इसी तरह अगर हम इसको भी देखें, इस ग्राफ में भी सेम चीज़ ने डिफाइन किया कि इनिशियल वेट हमारा यहाँ पे था, ग्रेडियंट हमारा यहाँ प्लॉट हो रहा था, लेकिन ग्लोबल कॉस्ट जो हमारी मिनिमम आई है वो इस जगह पे है, इस वजह से बेस्ट वेट्स हमारे इस पॉइंट के ऊपर लर्न होंगे। ये भी थ्योरेटिकल एक पूरी इसके पीछे रिप्रेजेंटेशन है कि हम इसको कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, मैथमेटिकली इसके पीछे इक्वेशंस आती हैं, हम उसकी डिटेल में जाएंगे, हम इसकी इंप्लीमेंटेशन पर बात कर रहे हैं, इसलिए हमने इस टाइम यूज़ किया है क्रॉस एंट्रोपी को एज लॉस कैलकुलेशन के लिए, और उसके बाद अगले स्टेप में हमने ग्रेडियंट डिसेंट ऑप्टिमाइज़र को यूज़ किया है जो कि इस लॉस को यूज़ करते हुए हमें बेस्ट ऑप्टिमाइज़ करके देगा मॉडल को। अब किसी भी मॉडल को ऑप्टिमाइज़ करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होता है learning rate. Learning rate actual में सिस्टम को ये बताता है आपकी कि जो उसने वेट्स लर्न करने हैं वो कितनी स्पीड से करने हैं। अब लर्निंग रेट कम या ज़्यादा रखना ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ये आपने खुद लर्न कर सिस्टम को करवाना होता है, इसलिए ये एक यूज़र पे डिपेंडेंट होता है या डेवलपर पे डिपेंडेंट होता है कि वो कितना अच्छा लर्निंग रेट यूज़ करता है। कुछ मॉडल्स में आपने देखा होगा कि zero point zero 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 one तक लर्निंग रेट जा रहा था, कुछ में सिर्फ ज़ीरो पॉइंट फाइव या ज़ीरो पॉइंट वन लिखा होता है। ये टोटली डिपेंड कर रहा था आपके मॉडल के ऊपर। लर्निंग रेट एक्चुअल में कर क्या रहा होता है, इसको समझने के लिए भी हम इसके ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखें।
ये देखें, ये हमारे पास लर्निंग रेट की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आ जाती है कि अगर हमारा लर्निंग रेट बहुत ज़्यादा होता है तो हमारी थोड़ी सी इपॉक्स चलती हैं और लॉस बहुत ज़्यादा ऊपर निकल जाता है। इसी तरह हमारा अगर लो लर्निंग रेट है तो और ये ब्लू लाइन हमारे पास प्लॉट है, इसका हाई लर्निंग रेट है तो वो लॉस एकदम से मिनिमाइज कर देगा, लेकिन ट्रेनिंग कन्वर्ज बहुत देर से करेगा। हमने एक्चुअल में बेस्ट कर्व फाइंड आउट करना होता है, जो कि ये रेड कलर में हमारे पास शो हो रहा है गुड लर्निंग रेट का, जिसमें लॉस और इपॉक्स आपस में एक दूसरे के साथ मिल के काम कर रही हैं कि जिस हिसाब से हम मॉडल को ट्रेन कर रहे हैं हर इपॉक के बाद लॉस जो है वो हमारा मुसलसल कम हो रहा है। अगर हमारा लॉस एकदम से बढ़ रहा है और इपॉक हमारी अभी कंप्लीट नहीं है तो इसका मतलब है कि हमारा मॉडल जो है वो ओवरफिट होने लग गया। और अगर हम इसको ग्रीन लाइन को फॉलो करें जो हाई लर्निंग रेट हमने रखा हुआ है, तो उस सूरत में क्या होगा कि आपका लॉस तो एकदम से आ जाएगा, लेकिन मॉडल कन्वर्जेंस जो सी है एक खास स्टेप पे जाके बस उससे ज़्यादा कन्वर्ज नहीं करेगा, बेस्ट आपको लॉस नीचे नहीं लेके आएगा, बल्कि पहले बहुत स्पीड से नीचे आएगा और उसके बाद इपॉक के करस्पॉन्डिंग वो स्टेबलाइज हो जाएगा। और इसी तरह ब्लू लाइन को अगर हम देखते हैं तो इसमें बहुत स्पीड से एकदम से नीचे को आ रहा है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपको मॉडल की ट्रेनिंग किस तरह की है, इसलिए हम फॉलो करेंगे कि गुड लर्निंग रेट जो रेड लाइन में प्लॉट है इसको फॉलो करते हैं कि लॉस और इपॉक में आपस में कॉरस्पॉन्डेंस चल रही हो कि जिस हिसाब से लॉस गिर रहा है उसी हिसाब से हमारा लर्निंग रेट जो है, उसी हिसाब से हमारा इपॉक जो सी है वो बढ़ रही हो। अब इसी चीज़ को अगर हम ऐसे देख लें कि ये हमारे पास लर्निंग रेट के स्टेप्स को डिफाइन करने के लिए चीज़। हम इस वीडियो में, इस इमेज में अगर देखें तो ये हमारे पास दो तरह के लर्निंग रेट की डेफिनेशन उन्होंने डिफाइन की है। अगर हम लर्निंग रेट अपना बहुत कम रख देते हैं तो हमारा मॉडल इस तरह होगा कि वो छोटे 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 स्टेप्स लेगा और बहुत स्लो कन्वर्ज करेगा। ये बहुत ज़्यादा छोटा लर्निंग रेट रखने का नुकसान है, लेकिन मॉडल कन्वर्ज करेगा लेकिन बहुत स्लोली करेगा। अगर हम इसी के रिस्पेक्ट से या इसके ऑपोजिट अगर हम चलते हैं और लर्निंग रेट बहुत बड़ा रख देते हैं तो उस सूरत में क्या होगा कि वो स्टेप्स लेगा कि अब उसने ग्रेडियंट डिसेंट तो इस जगह पे बेस्ट आ रहा है हमारे पास जो वैल्यू आ रही है, जैसे यहाँ पे इस स्टेप पे आने के लिए इसने एक एक स्टेप लेके बहुत देर लगा दी और इसने क्या किया कि यहाँ से एक स्टेप उठाया, यहाँ पे लर्न किया वेट, फिर यहाँ पे किया, फिर यहाँ पे किया और फिर यहाँ पे किया। अब यहाँ पे आने के बाद वो मैक्सिमम कन्वर्जेंस सोच रहा है कि मैंने कर लिया, लेकिन एक्चुअल में तो इस इस डॉट पे मैक्सिमम कन्वर्जेंस थी। अब इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा ये हमारे सिर्फ लर्निंग रेट की वजह से आएगा कि उसको लर्न ये वाला पॉइंट करना चाहिए था वेट्स के लिए ग्रेडियंट डिसेंट कर, लेकिन वो फॉलो इस वाले को करने लग गया क्योंकि हमारा लर्निंग रेट इतना बड़ा था कि वो स्टेप्स जब ले रहा तो उसने मिस करा दिया इस पॉइंट। ये इश्यूज हमारे पास आते हैं लर्निंग रेट बहुत कम या बहुत ज़्यादा रखने के लिए, इसलिए ये हम अपनी एक्सपीरियंस की बेस पर डिसाइड करते हैं कि कौन सा लर्निंग रेट हमारे लिए बेस्ट रहेगा मॉडल को लर्न करवाने के लिए।
सिमिलरली ये इमेजेस भी हमें इसी तरह की चीज़ें डिफाइन कर रहे हैं कि हमने एक्चुअल में इस तरह का ऑप्टिमल लर्निंग रेट रखना है। ये बहुत कम है, ये बहुत ज़्यादा लर्निंग रेट, लेकिन अगर इसमें आप देखें तो उसने वन टू एंड थ्री स्टेप्स लिए और फोर्थ स्टेप पे वो अपनी जगह पे आ गया। लेकिन इसमें अगर काउंट करें तो one two three four five six seven eight nine ten eleven steps लिए, फिर वो इस पर कन्वर्ज किया। और यहाँ पे सिर्फ वन टू और थ्री स्टेप्स लिए और फोर्थ पे आकर वो रुक गया कि मैंने इससे ज़्यादा आगे लर्न नहीं करना मॉडल। ये इश्यूज हमारे पास लर्निंग रेट के आते हैं, इसलिए इनका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन इनसे इफेक्ट आता है। ये इनकी थ्योरेटिकल रिप्रेजेंटेशन थी, अगर आप डिटेल देखना चाहें तो आप बाकी वीडियोस को फॉलो कर सकते हैं इसके लिए। लेकिन फिलहाल हम इस पर कोड पर कॉन्सेंट्रेट करेंगे और हम देखेंगे कि अगर हम लर्निंग रेट 0.1 रखते हैं तो क्या होता है, 0.5 रखते हैं तो क्या होता है, और 0.0001 रखते हैं तो क्या होता है। ये हमारे लर्निंग रेट को चेक करने के लिए हम सबसे पहले परफॉर्म करेंगे। इसके बाद हम अपना लॉस फंक्शन चेंज करके देखेंगे। लॉस फंक्शन चेंज करने से हमें यहाँ पे कोई बेसिक डिफरेंस नहीं नज़र आएगा कि बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस आ गया, लेकिन सिर्फ कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से समझाने के लिए यहाँ पे हम हिंज लॉस कैलकुलेट करेंगे, जिसको हम एस वी एम लॉस भी कहते हैं दूसरे टर्म्स के अंदर। काम ये बिल्कुल उसी तरह ही करता है जिस तरह बाकी लॉसेस करते हैं, लेकिन इसकी जो मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है उसमें थोड़ा सा फ़र्क आया था, इसकी इक्वेशन में फ़र्क है। जो हमने पहले क्रॉस एंट्रोपी पढ़ा, क्रॉस एंट्रोपी हमारा डिफरेंस को कम करने की ट्राई कर रहा होता है, जो हमारे प्रेडिक्टेड एक्चुअल लेवल आए हैं और जो हमारे प्रेडिक्टेड प्रोबेबिलिटी आई है उसके बीच में कि कितना ज़्यादा इनमें इंक्रीज आया है, जो हमारी प्रेडिक्टेड क्रॉस एंट्रोपी लॉस जो है वो किस हद तक डिफाइन कर रहा है कि लॉस कितना ज़्यादा आ गया। अगर हम ये एस वी एम लॉस पे आते हैं तो एस वी एम या हिंज लॉस की जिसकी यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, इस लॉस के अंदर हम ये देखते हैं कि हमारी जो प्रेडिक्टेड क्लास की आउटपुट आई है और जो हमारी टोटल क्लासेस की आउटपुट आई थी उनमें डिफरेंस आप, आपस में क्या है। इसके पीछे हम मैथमेटिकल प्रोबेबिलिटीज़ कैलकुलेट करते हैं और उनको ऐड करके फिर डिफरेंस को कैलकुलेट करते हैं। मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन की आप उसकी डिफरेंट वीडियोस और भी मिल सकती हैं, हम इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करेंगे। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पहले हम लर्निंग रेट यहाँ पे 0.1 रखते हैं और इस मॉडल को रन करवा के देखते हैं कि इसकी एक्यूरेसी किस तरह आती है। तो अगर हम इसमें ये देखें, यहाँ पे पहले हमारे मॉडल की एक्यूरेसी आई थी 9.8%, फिर उसने फर्स्ट आइटरेशन पे चलाया तो 11 पॉइंट, यहाँ पे हमने बैक प्रोपेगेट नहीं करवाया था, यहाँ पे हमने फर्स्ट टाइम बैक प्रोपेगेट कराया था 11.9% एक्यूरेसी आई। इस स्टेप के ऊपर आके हमने उसको 9 टाइम्स बैक प्रोपेगेट करवाया या 9 आइटरेशन के लिए चलाया तो 75% आई। और यहाँ पे एक्यूरेसी और टेस्ट सेट के ऊपर करवाई है तो यहाँ पर उसने 90% एक्यूरेसी दे दी है 990 आइटरेशन के ऊपर। ये हमारा लर्निंग रेट था 0.1। अगर मैं इसको 0.5 करता हूँ तो इसको रिलेटिवली ज़्यादा टाइम लेना चाहिए। ये डाटा सेट बहुत हल्का है हमने इसका, इसलिए इस पर इतना ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा, लेकिन आप ये देख सकते हैं तो थोड़ा सा टाइम इसने ज़्यादा लगाया क्योंकि लर्निंग रेट हमारा चेंज हुआ है यहाँ पे। अब यहाँ पे देखें आपकी एक्यूरेसी 91% को अचीव करी, 90 और 91 में कोई बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस नहीं है, लेकिन ये एक्यूरेसी में फिर भी कुछ ना कुछ चेंज आया सिर्फ लर्निंग रेट में। और अगर यहाँ पे लर्निंग रेट हम बहुत छोटा रख देते, ये लर्निंग रेट रख के चलाते हैं, तो अब इसको मज़ीद ज़्यादा टाइम लगाना चाहिए लर्निंग के अंदर। ये देखें अब ये इसने टाइम ज़्यादा लगाया और इसकी एक्यूरेसी बढ़ने की बजाय कम होनी शुरू हो गई, 67% पे रह गई है जो हमारी 998 है। ये चीज़ हमें बता रही है कि हमारे, हमने लर्निंग रेट बढ़ाया उसको बाय डिफ़ॉल्ट तो ज़्यादा अच्छा लर्न करना चाहिए था कि हम छोटे छोटे स्टेप्स ले रहे हैं, हर वेट को लर्न कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे उसने गलत वेट्स भी लर्न करने शुरू कर दिए हैं। जो चीज़ हम यहाँ पे देख रहे थे कि हर स्टेप को उसने लर्न करना शुरू कर दी, यहाँ तक वो सही तरह पहुँच ही नहीं सका कि उसने इतने इतने छोटे स्टेप्स लर्न कर लिए कि मॉडल ओवरफिट हो गया यहाँ पे हमारे। इस तरह हमें लर्निंग रेट को प्रैक्टिकली अपने एक्सपीरियंस की बेस पे डिफाइन करना पड़ता है या इसकी प्रॉपर मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन में करके अंदाज़ा होता है कि हम इसके ग्राफ्स प्लॉट कराते हैं टेंसरफ्लो को यूज़ करते हुए टेंसर बोर्ड के ऊपर, जो हमें बता रहे होते हैं कि मॉडल किस पॉइंट पे जाके कन्वर्जेंस उसकी ख़त्म हो गई थी और उसके बाद मॉडल ने मजीद वेट्स को लर्न नहीं करे और उस पॉइंट पे जो लर्निंग रेट हमारा बेस्ट था उसको हम यूटिलाइज़ कर लेते हैं। ये हमारा लर्निंग रेट का बेसिक पर्पज़ होता है। अब हम आते हैं कि हमने जो लॉसेज लिए हुए, एक हमने क्रॉस एंट्रोपी लॉस लिया था, अब हम इसकी जगह हिंज लॉस लगा के देखते हैं। लर्निंग रेट को हम वापस 0.5 पे कर देते हैं, तो इस पे हमारे पास बेस्ट रिजल्ट्स आए थे। अब आप देख सकते हैं कि लॉस हमने उस पर भी निकाला था, इस पर भी निकाला है, कोई इतना ज़्यादा हमें डिफरेंस इसमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि ये दोनों लॉसेज जो से हैं ये क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ होते हैं। लॉस दो तरह के होते हैं, एक क्लासिफिकेशन के लिए होता है और एक रिग्रेशन के लिए होता है। क्लासिफिकेशन लॉसेज में ज़्यादातर क्रॉस एंट्रोपी और आ, हमारा एस वी एम या हिंज लॉस यूज़ होता है। इसके इसके ऑपोजिट अगर हम देखें तो हमारे पास दूसरे लॉसेज होते हैं रिग्रेशन के लिए, जिसमें हमारा एम एस सी है, मीन स्क्वेयर्ड एरर है, एम ए ई है, मीन एब्सोल्यूट एरर है, और उसके बाद मीन बायस एरर है, एम बी ई। ये हमारे कॉमन लॉसेज हैं जो यूज़ करते हैं हम रिग्रेशन। हम इस टाइम क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम को टारगेट कर रहे हैं, इसलिए हमने हिंज लॉस और सॉफ्ट मैक्स को अप्लाई करके देखा, हिंज लॉस और क्रॉस एंट्रोपी को अप्लाई करके देखा। बाकी जो हमारे लॉसेज हैं जिसमें एम एस सी है या एम ए ई है, वो हमारे रिग्रेशन के प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन एग्जैक्टली इसी तरह वो भी परफॉर्म करेंगे जब हम टी एफ लॉसेज करके आगे उनको एस वी एम को, उसको एम ए ई को कॉल करते हैं या M A M B E को कॉल करते हैं, तो वो हमारा यहाँ पे यूज़ हो जाएंगे।
हिंज लॉस कैलकुलेट करने के बाद अब हम इसको ऑप्टिमाइज़र को चेंज करके देखते हैं। पहले हमने यूज़ किया gradient descent optimizer. Gradient descent हमारा ये जैसे कि हमने इस ग्राफ में देखा है कि ग्रेडियंट कैलकुलेट करता है और उसकी बेस पे ऑप्टिमाइज करता है। अब हम दूसरा एक ऑप्टिमाइज़र कुछ ऐसा पहले आया है जिसका नाम है एडम, जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया। ग्रेडियंट स्टोकास्टिक ग्रेडियंट डिसेंट के बाद स्टोकास्टिक ग्रेडियंट डिसेंट आया और उसके ऊपर ही बिल्ड किया हुआ है एडम को। अब स्टोकास्टिक ग्रेडियंट डिसेंट के अंदर हम जो लर्निंग रेट डिफाइन करते हैं वो अपनी जगह पे स्टेबलाइज हो जाता है, लेकिन अगर हम चाह रहे हैं कि हम जो लर्निंग रेट यूज़ कर रहे हैं वो टाइम के साथ साथ जैसे जैसे मॉडल कन्वर्ज करता जाए उसका लर्निंग रेट मज़ीद गिरता जाए या बेहतर होता जाए, वो ऑटोमेटिक उसको ऑप्टिमाइज़ करता जाए, फिर हम वहाँ पे एडम को यूज़ कर लेते हैं। एडम में हम लर्निंग रेट खुद भी डिफाइन कर सकते हैं और उसके बगैर भी हमारा मॉडल उसको कन्वर्ज कर लेता है। अब यहाँ पे आके हम ऑप्टिमाइज़र को, ग्रेडियंट डिसेंट को हम ख़त्म कर देंगे और हम एडम ऑप्टिमाइज़र को यूज़ करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि अब इसकी ट्रेनिंग में क्या फ़र्क आता है। हमें कोई बहुत सिग्निफिकेंट फ़र्क नज़र नहीं आएगा क्योंकि हमारा डाटा सेट बहुत सिंपल और बहुत छोटा है। लेकिन अगर हम इमेजेस के डाटा सेट पे जाते हैं, जैसे कि हम सेगमेंटेशन की प्रॉब्लम्स पे जा रहे हैं या फिर हम मेडिकल इमेजेस को क्लासीफाई कर रहे हैं, तो उस सूरत में हमारे ये ऑप्टिमाइज़र्स जो हमारी ट्रेनिंग वीक या टू वीक या थ्री वीक्स पे जा रही है उसमें ये ऑप्टिमाइज़र बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा ग्रेडियंट डिसेंट ऑप्टिमाइज़र 90% एक्यूरेसी को अचीव कर रहा था, लेकिन एडम जो है वो सिर्फ 88 पे रह गया। ये डिफरेंस हमारा ऑप्टिमाइजर्स कौन से कब यूज़ करने हैं, हमारे हिंज लॉसेज या हमारे सॉफ्ट मैक्स, क्रॉस एंट्रोपी, ये लॉसेज कब यूज़ करने हैं, ये सब चीज़ें थ्योरेटिकली और मॉडल की रिक्वायरमेंट के हिसाब से होती है कि जो नेटवर्क आपने डिज़ाइन किया उसमें किस तरह की रिक्वायरमेंट्स थी, किस तरह के उसके अंदर पैरामीटर्स यूज़ हो सकते थे जो यूज़फुल थे जिसकी वजह से मॉडल कन्वर्ज करेगा। ये चीज़ें डिफ़ाइन करने के लिए मैं पूरे नेटवर्क की ए टू जेड समझ लाजमी है, समझ होगी तो हम ये बता सकते हैं कि हमने कौन से ऑप्टिमाइज़र और कौन से Loss functions और कितना लर्निंग रेट रख के उसको मॉडल को वेट्स को ऑप्टिमाइज़ कर लें।